आइए यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो नया कोविड नाइन्टीन वेरिएंट है वो कितना डेंजरस है जो हमें UK में देखने को मिल रहा है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो अभी तक Coronavirus जो है वो गया नहीं है। हमारे कंट्री में, ओवरऑल वर्ल्ड में काफ़ी ज़्यादा कोरोना केसेस देखने को मिल रहे हैं। सेकेंड वेव की बात की जा रही है। अब ऐसे सिनारियो में यहाँ पर एक नया वेरिएंट आ रहा है तो बट ऑब्वियस है कि वहाँ पर काफ़ी गुंता-गुंती हो जाएगी। तो ये क्या है, कितना डेंजरस है, क्या ये फेटल है, क्या इससे मौत हो रही है, कितना स्प्रेड हो रहा है, ये सारी चीज़ें हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए, अगर हम बात करते हैं पूरी दुनिया की, तो जो कोरोना है ये काफ़ी बुरी तरीके से स्प्रेड हुआ है ना। मतलब यहाँ पर एक पेंडेमिक जो है वो बन गया। पेंडेमिक मतलब क्या होता है कि मैक्सिमम एरिया में अगर उसका असर बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, मतलब यहाँ पर भी हो रहा है, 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 मतलब मैक्सिमम जगह पर अगर उसका असर हो रहा है उसे हम कहते हैं पेंडेमिक। Coronavirus बन चुका है पेंडेमिक। अब अगर आप पूरी दुनिया में केसेस देखोगे तो काफ़ी बुरी तरीके से हो गए हैं। डेथ जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिली है। अब रिकवरी रेट जो है वो काफ़ी अच्छा है। अगर हम बात करते हैं इंडिया की, तो इंडिया में रिकवरी रेट जो है वो मतलब अ, हम बोल सकते हैं कि सबसे ज़्यादा भी हमें देखने को मिल रहा है, है ना, अगर हम पूरी दुनिया के कंपैरिजन में देखते हैं तो। तो इस तरीके से पूरा सिनारियो जो है वो हो रहा है। लॉकडाउन जो है वो लगाया गया था, फिर उसके बाद अनलॉकिंग जो है वो शुरू हो गई है और अभी हमें अनलॉकिंग जो है वो देखने को मिल रही है। बहुत सारी जगहों पर सेकेंड वेव, जो यूरोपियन कंट्रीज है वहाँ पर हमें सेकेंड वेव जो है वो भी देखने को मिल रहा है। और बात की जा रही है इंडिया जो है वहाँ पर भी सेकेंड वेव आ सकती है। तो ऐसे सिनारियो में फिर से क्या लॉकडाउन होगा, ऐसी सारी जो चीज़ें हैं वो बढ़ रही है। लेकिन इसी के बीच, ये तो नॉर्मल चीज़ें चल रही थी, इसी बीच UK के वहाँ पर एक नया स्ट्रेन आया है, एक नया वायरस, Coronavirus जो उसका भी म्यूटेशन वाला रूप निकल कर आया है, ऐसा बोला जा रहा है। अब अगर आप स्टार्टिंग से फॉलो करते हो तो जब Coronavirus के बारे में हमने डिटेल में देखा, उसके बारे में मैंने आपको बताया था कि म्यूटेट भी करता है। मतलब क्या है कि जो आपके अंदर वायरस है, फिर आपके थ्रू अगर मेरे अंदर आता है तो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जो Coronavirus है उससे सेम ही वायरस अंदर रहे, सेम रहता है लेकिन उसमें थोड़ा म्यूटेशन, थोड़ा चेंजेस जो है वो होते हैं। अब ऐसा जब म्यूटेट करता रहता है, म्यूटेट करता रहता है, म्यूटेट करता रहता है, हो सकता है कि एक नई स्ट्रेन जो है वो हमें देखने को मिले और यही न्यू स्ट्रेन जो है वो हमें UK में देखने को मिल रही है। अब इन्होंने भी काफ़ी लेट बताया है, जैसे कि चाइना ने, चाइना को हमने बोला है कि उन्होंने Coronavirus आ गया था लेकिन काफ़ी लेट दुनिया को बताया, उसी तरीके से UK में भी काफ़ी बुरी तरीके से स्प्रेड हो रहा है और लेट ही हमें पता चला है। यहाँ पर आप देख सकते हो किस तरीके से म्यूटेशन होता है। म्यूटेशन जो है ये क्या है, change in an organism's genetic material. मतलब जो जेनेटिक मटेरियल होता है उसमें अगर चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं उसको हम बोलते हैं म्यूटेशन। ठीक है, जब virus makes millions of copies of itself, जब एक वायरस जो होता है मिलियंस ऑफ कॉपीज खुद की बनाता है और वो एक से दूसरे के शरीर में जाता है, ठीक है, तो जब भी वो कॉपी कर रहा है खुद को आइडेंटिकल नहीं रहता है। मतलब यहाँ पर ये अगर एक वायरस है, ये दूसरे इसमें जा रहा है तो ये दूसरा बन के जा रहा है, ठीक है, उसमें कुछ चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है। तो जब भी वो खुद को कॉपी कर रहा है तो वो सेम नहीं रहेगा, आइडेंटिकल नहीं रहेगा, उसमें कुछ चेंजेस रहेंगे। ये जो स्मॉल म्यूटेशन होते हैं ये यहाँ पर एक दूसरे की तरफ जाते हुए जाते हुए जाते हुए बार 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 कॉपी करते हुए होता है कि एक वेरिएंट जो है वो बन जाता है। इसको हम कहते हैं म्यूटेशन। तो ये म्यूटेशन जो है ये हमें देखने को मिला और UK में एक दूसरी ही स्ट्रेन जो है वो देखने को मिल रही है Coronavirus की, ठीक है। अब यहाँ पर जब हम बात करते हैं लास्ट वीक नया सार्स कोव टू वेरिएंट जो है ये रिवेल किया गया है। अब यहाँ पर क्या हुआ है, रैपिडली जो, जो केसेस है वो हमें देखने को मिल रहे हैं साउथ एंड ईस्ट इंग्लैंड में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पूरा का पूरा, और यही मैंने मैप बेस्ड एक्सरसाइज में आपसे पूछा है, है ना, यही कंट्री पूछी है। तो इसीलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पर नीचे के पोर्शन को क्या बोलते हैं, ये पोर्शन को क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, फिर ओवरऑल इसको क्या बोलते हैं, और ओवरऑल इसको क्या बोलते हैं, ये सारे नाम भी आपने वहां पर लिखे होंगे। मतलब कि समझ लीजिए इंग्लैंड, फिर ब्रिटेन, फिर ग्रेट ब्रिटेन, फिर यूनाइटेड किंगडम, है ना, तो आपने जरूर लिखा होगा। अब यहाँ पर जब हम बात करते हैं इंग्लैंड के आसपास हमें देखने को मिल रहा है, इसका रेफर किया जा रहा है U V I variant under investigation 2020, ठीक है, बारह और एक, इस तरीके से इसको नाम दिया गया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो Coronavirus है उसका नया वेरिएंट वहां पर हमें देखने को मिला है जो काफी तेजी से स्प्रेड हो रहा है। और उसी के चलते इंडिया ने क्या किया है, UK में जो भी फ्लाइट जा रही है उसको सस्पेंड कर दिया है दिसंबर 31 तक, ठीक है। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिली है। मतलब बेसिकली अगर आप देखोगे तो UK और इंडिया के बीच में दिसंबर 23 से 31 तक जो यहाँ पर फ्लाइट्स है उनको यहाँ पर बंद कर दिया गया है। जो भी यहाँ पर आ रहे हैं, जो भी पैसेंजर्स आ रहे हैं, उनके यहाँ पर टेस्ट जो है वो की जा रही है, है ना। मतलब पैसेंजर्स जो अराइव हो रहे हैं UK से सस्पेंशन के पहले, उनको यहाँ पर कोविड टेस्ट जो है अराइवल पर इंडियन एयरपोर्ट पर मैंडेटरीली करना ज़रूरी है। तो इस तरीके से हमें देखने इंडिया ने यहाँ पर ज्वाइन किया है Canada, Germany, France, Netherland, Belgium, Denmark, Italy, जिन्होंने टेम्परली यहाँ पर UK से जो फ्लाइट्स आ रही है उनको सस्पेंड कर दिया है। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो हमें देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे अकॉर्डिंग टू बीबीसी रिपोर्ट, ठीक है, तीन फैक्टर जो है वो यहाँ पर कंसर्न कॉज कर रहे हैं नई वेरिएंट के लिए। कंसर्न क्या है, ये बोला जा रहा है कि ये फास्टर स्प्रेड हो रहा है बाकी जो वर्जन हैं उनसे, ठीक है, 70% ज़्यादा इन्फेक्शियस है। मतलब समझ लीजिए Coronavirus जो है ये खुद ही इतना तेजी से स्प्रेड हो रहा था, इतना फास्ट स्प्रेड हो रहा था। अब यहाँ पर ये जो नया वेरिएंट देखने को मिल रहा है ये और भी ज़्यादा तेजी से स्प्रेड हो रहा है, ऐसा बोला जा रहा है। इसलिए पहला कंसर्न है। दूसरा कंसर्न ये है कि मोस्ट कॉमन वर्जन जो है वायरस का वो UK में हमें देखने को मिल रहा है। और तीसरा ये है कि यहाँ पर जो स्पाइक प्रोटीन है वायरस का वो चेंज हो रहा है, जिसके वजह से यहाँ पर जो कॉन्फ्लिक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। नहीं तो क्या है यहाँ पर ये जो Coronavirus है इसके स्पाइक हमें देखने को मिलते हैं, है ना, इस तरीके स्पाइक जो है वो देखने को मिलते हैं। और क्या होता है, ये जो स्पाइक है ये यहाँ पर कनेक्ट होते हैं, यहाँ पर ह्यूमन जो बॉडी सेल्स है उससे जुड़ते हैं, है ना, ये चीज़ हमें देखने को मिल रही है। तो वो चेंजेस जो है उसकी वजह से क्या है, एक वैक्सीन जो है उसके लिए भी एक कंसर्न जो है वो निकल कर आ रहा है कि हम वैक्सीन निकाल रहे हैं और बोला जा रहा है 95% जो है वो इफेक्टिव है वैक्सीन। अब 95% इफेक्टिव है तो अब ये जो नया वायरस, नया वेरिएंट यहाँ पर आ रहा है, इस पर वो असर करेगा या नहीं, है ना, सवाल जो है वो तो बहुत ज़्यादा निकल रहे हैं। अब यहाँ पर डेंजरस कितना है उस पर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर UK ने अनाउंस किया है कि ये जो है, ये जो ज़्यादा तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है, है ना, तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है, लेकिन इसका हायर मोर्टेलिटी रेट नहीं है। मतलब अगर आप देखोगे तो ये डेंजरस नहीं है ज़्यादा, हाँ इन्फेक्शियस है, इन्फेक्शियस है, बहुत तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है, लेकिन अगर हम मोर्टेलिटी रेट देखते हैं तो वो ज़्यादा नहीं है, मतलब डेथ जो है वो ज़्यादा नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर देख, लेकिन फिर भी इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन Coronavirus के बारे में ही नहीं है, तो उसके जो वेरिएंट उसने जो नया यहाँ पर पैदा है, मतलब समझ लीजिए रोबोट पिक्चर आपने अगर देखा हो, रोबोट पिक्चर में जो चिट्टी होता है, मतलब पहला वाला रोबोट जो है, चिट्टी जो होता है वो खुद के बहुत सारे रेप्लिका जो है पैदा कर लेता है। चिट्टी जो है वो तो एक ही है ना, अपना खुद का रेप्लिका उसने बहुत सारे पैदा कर लिए वहां पर जो अलग-अलग काम कर रहे हैं, है ना। तो इस तरीके से हमें देखने को मिल रहा है। अब चिट्टी को कैसे मारा जाए वही अगर नहीं पता है तो बाकियों को कैसे मारेंगे, है ना, ये चीज़ यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट निकल कर आ रही है। तो अब इससे वैक्सीन जो है उससे रिलेटेड भी कंसर्न्स निकल कर आ रहे हैं, लेकिन यही बोला जा रहा है कि जो वैक्सीन है बोला नहीं जा रहा है, आ, मतलब हम बता नहीं सकते हैं कि क्या फ़र्क पड़ेगा वैक्सीन पर, लेकिन यही है कि ये जो वैक्सीन है ये उस पर भी काम करेगी, ऐसा समझा जा रहा है। तो इस तरीके से पूरा सिनारियो जो है हमें देखने को मिल रहा है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यहाँ पर जो नया वेरिएंट आया है UK में, इसके रिगार्डिंग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी और कितना डेंजरस है ये भी आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा, क्योंकि मोर्टेलिटी रेट जो है ये हमें ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन इन्फेक्शियस काफ़ी ज़्यादा है। तो अब जो सेकेंड वेव है, सेकेंड वेव ये एक बहुत बड़ा कारणीभूत जो है वो बन सकता है। तो इस तरीके से पूरा सिनारियो हमें देखने को मिल रहा है, जिसका इकोनॉमिक फैक्टर जो है वो भी काफ़ी बड़ा गहरा जो है वो निकल कर आ सकता है, क्योंकि एक बार लॉकडाउन लगाने के बाद फिर से शुरू करने में काफ़ी तकलीफ गई, फिर से अगर ऐसा कोई सिनारियो आता है तो फिर काफ़ी बुरी अवस्था जो है वो हो सकती है। तो यहाँ पर हमारा इसका पूरा एनालिसिस जो है वो ख़त्म होता है।